अस्सलामुअलैकुम my dear student, हम चैप्टर नंबर 4 कर रहे हैं The pride of Pakistan. उसके कॉम्प्रीहेंशन में हम करेंगे आज what are synonyms and antonyms. Synonyms are words that have almost the same meaning. Synonyms उन वर्ड्स को कहते हैं जिनके मानी एक जैसे होते हैं। मसलन बिग, लार्ज, ये एक एलिफेंट है, बिग एलिफेंट और लार्ज एलिफेंट। तो बिग और लार्ज का एक ही मतलब होता है बहुत बड़ा। Antonyms are words that have opposite meanings. Antonyms वो अल्फाज होते हैं जिनके मुतज़ाद मानी होते हैं, उल्ट होते हैं। मसलन ओपन और क्लोज्ड, एक दरवाज़ा खुला हुआ है और दूसरा बंद है, तो ये एक दूसरे के मुतज़ाद हैं या उल्ट हैं, इनको Antonyms कहते हैं। अब ये है ब्रेव। ब्रेव को Urdu में कहते हैं बहादुर। जैसे हमारे फौजी भाई हैं, ये बहुत ज़्यादा बहादुरी का मुजाहरा करते हैं, मुश्किल से मुश्किल हालात में भी कूद पड़ते हैं। ये है करेजियस, बहादुर और दलेर। एक बंदा हिम्मत वाला हो उसको कहते हैं करेजियस। और फिर ये है कावर्ड। अब आप देखें कि जो बुज़दिल होता है वो चूहे से भी डरता है, उसे भाग रहा है और आंसू निकल रहे हैं। अब आपको तीनों वर्ड्स के मानी पता चल रहे हैं, तो आप खुद से देखें कि इनमें से कौन से Synonyms हैं और कौन से Antonyms हैं। शाबाश, अपनी कॉपी पेंसिल लेके उस पर लिखें। अब आप चेक कर, तो ब्रेव का सिनोनिम जो है वो करेजियस है और एंटोनिम जो है वो कावर्ड है, क्योंकि बहादुर और ब्रेव और करेजियस का एक जैसा मानी है और कावर्ड का उसके उल्ट है। इसी तरह वॉर, आपको पता है कि वॉर में दो कंट्रीज़ के दरमियान होती है और एक दूसरे की फ़ौजें आमने सामने होती हैं, तो वार को Urdu में जंग भी कहते हैं। इसी तरह बैटल, बैटल जो है वो लड़ाई होती है, वो दो लोगों के दरमियान भी हो सकता है, मुकाबला दो कौमों के दरमियान भी हो सकता है। और पीस कहते हैं Urdu में, पीस का मानी होता है अमन। जब सारी दुनिया के लोग जो हैं वो अमन और चैन के साथ रहेंगे तो हम कहते हैं देयर इज़ अ पीस। तो अब आप बताएं इसमें से कौन से Antonyms हैं और कौन से Synonyms हैं। चलें चेक कर। तो वार का सिनोनिम है बैटल और एंटोनिम जो है वो पीस है।
नेक्स्ट है इंटेलिजेंट। इंटेलिजेंट उस बंदे को कहते हैं जो ज़हीन हो, जिसका दिमाग ज़्यादा चलता हो। आपको पता है कि अब जो है वो इंटेलिजेंसिस, एक इंटेलिजेंट बंदा जो होता है उसके चार हिस्से होते हैं उसकी ज़हानत के। एक हिस्से को कहते हैं एस क्यू स्पिरिचुअल कोशेंट, यानी स्पिरिचुअल कोशेंट, एक उसकी जो रूहानियत का हिस्सा होता है उसमें, फिर एक मेंटल आईक्यू इंटेलिजेंस जो दिमागी सलाहियत होती है जैसे हिसाब किताब करने की, फिर पी क्यू फिज़िकल कोशेंट जो उसकी बॉडी लैंग्वेज या दूसरों से वो मिलता कैसे है, फिर इमोशनल क्यू यानी वो जज्बाती तौर पे लोगों के जज्बात का कैसे ख्याल करता है। तो पहले तो एक होता था कि एक बंदे को हिसाब किताब आता है, वो पढ़ाई में तेज़ है, लेकिन इंटेलिजेंट वो होता है जो रूहानी तौर पे भी मजबूत हो, अपने लोगों से रवाबत में भी अच्छा हो और लोगों के जज्बात का भी ख्याल रखे। तो आप भी अपने चारों हिस्सों पे जो है वो फोकस करें कि आप जो हैं अपने जो अल्लाह से भी ताल्लुक़ कायम रखें, अपने जिस्म की भी हिफाजत करें और अपने जज्बात जो अपने प्यारे हैं उनका भी ख्याल रखें पढ़ाई के साथ साथ। फिर है ब्राइट, हम कहते हैं वो बच्चा बड़ा ब्राइट है, वो बहुत तेज़ है। और फिर है स्टूपिड, स्टूपिड का मतलब होता है बेवकूफ़, जिसको ना बात करने की समझ आती है, बिला वजह हंसता रहता है, जहाँ पे हंसने का मौका होता है वहाँ पे रोता है और जहाँ पे रोने का मौका होता है वहाँ पे हंसता है। तो आप बताएं कि एक आपस में इनकी तरतीब क्या है। वर्ड है इंटेलिजेंट, सिनोनिम है उसका ब्राइट और एंटोनिम है स्टूपिड। ये है विक्टोरियस, आप भी जब टॉप करते हैं तो आपको मेडल मिलता है, तो फातिहा विक्ट्री से निकला विक्टोरियस। सक्सेसफुल जो कामयाब होता है, कामयाब। और कुरान मजीद हमें क्या देता है? इल्लज़ीना अमनु अमिलु स्वालिहाती व तवासो बिल हक्क व तवासो बिस्सब्र। इंसान खसारे में है, यानी सिर्फ वही कामयाब है जो अल्लाह पे ईमान लेके आता है, अमले सालेह करता है और एक दूसरे को हक और सब्र की तलकीन करते हैं। तो my dear student, हमें अल्लाह पे ईमान लेके आना है और अल्लाह और उसके नबी ने सालेह अमाल बताए हैं, उन पे अमल भी करना है, तब हम कामयाब होंगे। दुनिया की कामयाबी भी तब मिलेगी और आखिरत भी भी। और हमें चाहिए कि हम हमेशा सच बोलें, अल्लाह के नबी की सुन्नत पे अमल करें, कुरान मजीद को तर्जुमे से पढ़ें, तो तब हम कामयाबी हासिल कर सकें। और डिफीटेड का मतलब होता है शिकस्त खुर्दा या शिकस्ती, जिस जो शिकस्त होती है वो आंसू बहाता है। तो अब इसकी तरतीब होगी, विक्टोरियस का सिनोनिम है सक्सेसफुल और एंटोनिम है डिफीटेड।
तो कुरान मजीद में आता है, O you who believe fear Allah and speak words of truth. तो आप भी अल्लाह से डरें और हमेशा सच को अपनाएं। तो हमने आपको अगर वोकैबुलरी आपकी ज़्यादा होगी, आपको वर्ड के मीनिंग आते होंगे, तो आपके लिए synonyms और antonyms को समझना ज़्यादा आसान होगा। इस वीडियो को like और share करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।